आपको कभी-कभी इनके बीच का डॉट प्रोडक्ट पूछने के लिए बोलेंगे, या फिर एक टेंजेंट करते दूसरा भी टेंजेंट पूछेंगे, दो टेंजेंट के बीच का एंगल पूछेंगे। तो न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन मतलब कितना खतरनाक इंटीग्रेशन करना पड़ता है भाई, इतना सा भी इंटीग्रेशन आपको करना नहीं है। आपको इसका एक इनडायरेक्ट फायदा मैं बताता हूँ, इस यूनिट के सम्स बहुत लिमिटेड है, इसमें आपको ज्यादा इधर उधर किए हुए सम जरूर दिखाई नहीं देंगे। आपको किस पे फोकस करना है और किस पे नहीं करना है मैं बताता हूँ। अगर मैंने दस सम दिए हुए तो आप पकड़ के चलो ऑलमोस्ट सात सम्स में आपको F bar dot D R bar वाला ही कॉन्सेप्ट लग रहा है। इसका मतलब है ये तो सोने पे सुहागा हो गया, बाई वन गेट वन की स्कीम लग गई, तो इस हिसाब से वर्कआउट होगा। आपको फाइनाइट डिफरेंस में फॉरवर्ड डिफरेंस टेबल और बैकवर्ड डिफरेंस टेबल कैसे बनाना है ये पता अगर है तो उसका सबसे ज्यादा फायदा होगा न्यूटन के इंटरपोलेशन में, क्योंकि हाय हेलो नमस्ते दोस्तों, this is Rounak sir और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके प्यारे प्लेटफॉर्म aalsi engineer पे। दोस्तों जब E&TC की बात आती है तो चीजें बहुत दिल पे लग जाती है, क्योंकि खुद E&TC engineer जो हूं, M3 E&TC की स्ट्रेटेजी मैं आपको आज बताने जाने वाला हूं। और आपको पता है endsem के लिए चार यूनिट्स होते हैं, 70 मार्क्स के लिए हम लोगों को प्रिपरेशन करनी है। तो प्लीज इस स्ट्रेटेजी को बहुत ध्यान से देखना, वीडियो पूरा देखना, आधा अधूरा मत करना। मैं जो आपको कुछ फिल्टर्स बताऊंगा, कौन सी चीजें करनी है कौन सी नहीं करनी है, उसके साथ साथ आप अपने खुद के फिल्टर बिल्कुल मत लगाना, समझ रहे हो मेरी बात। चलिए शुरुआत करते हैं, क्योंकि एक बार आपने ये स्ट्रेटेजी देखी तो आप बोलोगे तुझे देखा तो ये जाना सनम। चलिए शुरुआत करते हैं।
पंद्रह साल से engineering पढ़ा रहा हूं, हर एक चीज से वाकिफ हूं, क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और क्यों पढ़ना है, सब कुछ। If you really want to learn and excel in your engineering studies, come join me at Aalsi Engineer.
Total जो अपना पेपर है आप सबको पता है is of 70 marks, correct है ना। तो देखो भाई अब तक की जिस हिसाब से अपनी स्ट्रेटेजी है उस स्ट्रेटेजी के हिसाब से अगर अपन गए तो यहाँ पे 10 मार्क्स के लिए आपको क्या मिलने वाले, एमसीक्यूज मिलने वाले हैं, राइट। और 60 मार्क्स जो रहेंगे वो आपके रहेंगे थियरी के लिए। और जो यूजुअली एमसीक्यू का पैटर्न होता है वो पैटर्न बस आपको मैं बता देता हूं कि किस तरीके से वर्कआउट होता है। ये देखना, ऐसे वर्कआउट होता है, दो मार्क, दो मार्क, दो मार्क, दो मार्क, एक मार्क और यहाँ पे एक मार्क, इस तरीके से आपको दस मार्क के लिए सवाल पूछे जाते हैं। उसके साथ साथ आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आपको भाई चार यूनिट और हर एक यूनिट जो है वो आपका ले लेता है फिफ्टीन मार्क्स, यानी कि सिक्सटी मार्क्स आपको इस तरीके से मिल जाएंगे। अब हमें क्या क्या पढ़ना है, हमें हर एक यूनिट में कौन सी इंपॉर्टेंट चीजें हैं, कौन सी करनी है, कौन सी नहीं करनी है, इन सारी चीजों के ऊपर काम करना है। पेन पेपर आपके सामने रखो और उसके बाद हम लोग चीजों को शुरुआत करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं यूनिट नंबर थ्री के लिए। यूनिट नंबर थ्री का अगर आप नाम देखोगे आपको नाम दिखाई देगा न्यूमेरिकल मेथड्स। इस न्यूमेरिकल मेथड में दो चीजें होती है, न्यूमेरिकल डिफरेंशिएशन होता है और न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन होता है। अब बोलोगे सर बहुत हेवी लग रहा है जब आप इन चीजों के बारे में बता रहे हो, तो देखो भाई मैं आपको बहुत बेसिक बेसिक चीजें बताने वाला हूं। आपके तीनों पेपर्स मेरे सामने रखे हुए हैं यहाँ पे, आपके लिए मैंने ये सारा डेटा भाई उठा के रखा हुआ है, आप देख सकते हो जून 22, जैन 23 एंड जून 23। तो ये तीन पेपर्स है। हर एक पेपर का जब हम लोग एनालिसिस करते हैं तो हमें कुछ चीजें पता चलती है। देख लीजिए, लैग्रेंजेस है, ट्रेपेजोइडल है, रंगे कुट्टा है। आप राइट साइड का कॉलम देखो तो राइट साइड के ये दो पेपर्स देख लो, मतलब दो क्वेश्चन देख लो, ये सेम यहाँ पे रेप्लिकेट हो चुका है यहाँ पे जून 23 के लेफ्ट हैंड साइड वाले में। इसका मतलब है आपको एक, एक सटीक पैटर्न के हिसाब से लास्ट तीन पेपर में सवाल पूछे। हाँ, ये कम ज्यादा हो सकता है, ऊपर नीचे हो सकता है, इसके ऊपर हम लोग बात जरूर करेंगे। देख लो, लैग्रेंजेस है, ट्रेपेजोइडल है, रंगे कुट्टा है, लैग्रेंजेस, ट्रेपेजोइडल, रंगे कुट्टा, ये एक पूरा सेट बनता है। एक और सेट बनाया गया है दैट इज न्यूटन का इंटरपोलेशन, सिम्पसन्स एंड उसके बाद है यूलर या फिर मॉडिफाइड यूलर। अब बोलोगे सर इतनी परेशानी क्यों हो रही है, आप थोड़ा सा मुझे सॉर्ट करके बताइए क्या चीजें करने वाले हो। तो मैं आपको बताता हूं हमें किन किन चीजों के ऊपर काम करना जरूरी है और कौन सी चीजें ऐसी है जो आनी ही चाहिए। तो भाई साहब सबसे पहले तो there is something called as finite difference operator. क्या बोलते हैं उसको? Finite difference operator. आप इसको देखोगे तो ये फाइनाइट डिफरेंस ऑपरेटर का बस आपको वीडियो में अगर आप, अ, कोर्स के वीडियोस देखोगे तो आपको बस इसके पहले 15 मिनट देखने हैं। अब बोलोगे सर ये 15 मिनट क्यों देखने हमें? आपको फाइनाइट डिफरेंस ऑपरेटर में फॉरवर्ड डिफरेंस का एक टेबल आना जरूरी है और बैकवर्ड डिफरेंस का टेबल आना जरूरी है। बस इन दो चीजों के लिए, forward difference table and backward difference table. अब बोलोगे इसकी जरूरत कहां पे? ये जो 15 मिनट है वो 15 मिनट का वीडियो देख के वीडियो छोड़ दो, उसके बाद आप आओगे न्यूटन के इंटरपोलेशन के लिए। और जिनके पास फिलहाल कोर्स नहीं है, जो यूट्यूब पे देख रहे हैं उनको बता रहा हूं, आपको फाइनाइट डिफरेंस में फॉरवर्ड डिफरेंस टेबल और बैकवर्ड डिफरेंस टेबल कैसे बनाना है ये पता अगर है तो उसका सबसे ज्यादा फायदा होगा न्यूटन के इंटरपोलेशन में, क्योंकि न्यूटन के इंटरपोलेशन के भाई साहब दो सेक्शंस निकलते हैं। दो सेक्शंस का मतलब है एक जो है उसे कहा जाता है फॉरवर्ड इंटरपोलेशन और दूसरा जो है उसे कहा जाता है बैकवर्ड इंटरपोलेशन। हर एक इंटरपोलेशन का उसका स्टैंडर्ड फॉर्मूला। अब ये भी सवाल आ सकता है सर एग्जाम में क्या डायरेक्ट पूछा जाता है, न्यूटन का फॉरवर्ड यूज करो, जी हाँ, न्यूटन का बैकवर्ड यूज करो, जी हाँ, तो आपको डायरेक्टली दिया जाता है। व्हाट इफ सर दिया नहीं है, हमें कैसे पता चलेगा? तो मैं आपको बताता हूं, आपकी जो पहली एक्स की वैल्यू एक्स नॉट की उसके करीब की वैल्यू अगर पूछी तो फॉरवर्ड के लिए जाओ। अगर आपके एक्सएन लास्ट वैल्यू जैसे कि 5 है, अगर आपको 4.5 के लिए कैलकुलेशन पूछा है तो आप बैकवर्ड के लिए जाओ। ये बेसिक एनालॉजी आपको यहाँ पे यूज करनी है। नेक्स्ट चीज लैग्रेंजेस इंटरपोलेशन। सर आप देखो हर एक पेपर में लैग्रेंजेस अंकल के ऊपर सवाल पूछे, तो मैं बताता हूँ ये कैलकुलेशन दिखने में बहुत आसान है, लेकिन लैग्रेंजेस के कैलकुलेशन में बहुत सारे बच्चों के मार्क्स जाते हैं, कुछ अजीब सी इक्वेशन बन के आती है। अब बोलोगे है क्या सर इस लैग्रेंजेस के इंटरपोलेशन में? तो आपको लैग्रेंजेस के पॉलिनोमियल फाइंड आउट करने पड़ते हैं, L naught, L one, L two, कुछ इस तरीके से फाइंड आउट करने पड़ते हैं। ये भी इंटरपोलेशन ही है, ये भी इंटरपोलेशन ही है। तो एक जगह पे अगर लैग्रेंज आया तो दूसरी जगह पे आपको क्या दिखाई देगा भाई, न्यूटन का फॉरवर्ड या फिर बैकवर्ड का इंटरपोलेशन दिखाई देगा। हैविंग सेड दिस सर ठीक है ये बता दिया, उसके बाद के प्लेयर्स के बारे में बात करते हैं ना सर, चलो देखते हैं।
एक बंदा मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है ट्रेपेजोइडल। ट्रेपेजोइडल के बाद लिखा है सिम्पसन। सिम्पसन्स में दो टाइप है, एक आता है सिम्पसन्स का वन थर्ड वाला रूल और सिम्पसन्स का ही थ्री एट्थ वाला रूल। अब पूछोगे सर जी ये किस तरीके से वर्कआउट हो रहा है? अब ये जो वन थर्ड है और ये आपका थ्री एट्थ वाला रूल है, ये एक्चुअल में है क्या? तो let me tell you something, trapezoidal और उसके साथ साथ आपको जो सिम्पसन्स दिखाई देता है that is nothing but numerical integration. I repeat, क्या कहते हैं इसको? न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन। अब बोलोगे सर न्यूमेरिकल इंटीग्रेशन मतलब कितना खतरनाक इंटीग्रेशन करना पड़ता है। भाई इतू सा भी इंटीग्रेशन आपको करना नहीं है, आपको बस क्या करना है, बढ़िया से फॉर्मूला है y naught, y one, y two, y three को लेके किसी को एक से मल्टीप्लाई करना है, किसी को तीन से, किसी को दो से, किसी को चार से। इतना आसान है आपको इसको सॉल्व करना। और एक बात ये अगर आप मुझे पूछो ना, मैं तो भाई इस पे बेट लगा रहा हूं, ये ट्रेपेजोइडल वाली चीज जो है वो आप एक घंटे में खत्म कर सकते हो, मतलब trapezoidal plus Simpson's one third plus Simpson three eight. रहा सवाल सर फिर ये क्वेश्चंस कहां पे, इसके सारे क्वेश्चंस जो एग्जाम में आए, भाई साहब सारे लेटेस्ट पीवाईक्यूज के साथ साथ सब कुछ अपडेटेड है। अगर आप नोट्स पीडीएफ देखो जो कि ऐप पे मैंने दी हुई है ऑलरेडी, तो आपको सारे सवाल उसके करेक्ट जवाब के साथ वहां पे मिल जाएगा। आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपको बस बेसिक वीडियो देखना है, वीडियो देखने के बाद पीडीएफ रेफर करके उसके जो लास्ट लास्ट के सम्स है वो सारे यूनिवर्सिटी आज सम्स आपको एक बार ही खत्म करने। देखो अब ये होने के बाद सर आगे क्या है, आगे ये दो लोग हैं भाई जो कि न्यूमेरिकल डिफरेंशिएशन के हिसाब से जाते हैं। एक है यूलर्स जो कि साथ में आता है मॉडिफाइड यूलर्स के साथ, और दूसरा आता है रंगे कुट्टा। अब यहाँ पे बस फॉर्मूले रटना बहुत जरूरी है, अब खास करके रंगे कुट्टा में पहले आप देख लो यूलर्स मेथड से पहले कुछ कैलकुलेशन किए जाते थे, वाई वन निकाला जाता था, बट वो एक्यूरेट नहीं था, इसीलिए एक और मेथड आई जिसका नाम है मॉडिफाइड यूलर्स। अब जब मॉडिफाइड यूलर्स की मेथड आई तो इस मॉडिफाइड यूलर्स मेथड का अगर आप पहला स्टेप देखो तो वो खुद यूलर्स है, तो इसमें आपको ज्यादा समय नहीं देना पड़ेगा, तो ये आपका फटाफट से खत्म हो जाएगा। मैं बताता हूं, ये अगर आप देखोगे तो इसको आपको 45 मिनट से ज्यादा समय नहीं लगना चाहिए। अब सर ये रंगे कुट्टा क्या है? रंगे कुट्टा में दो टाइप आते हैं, एक आता है जो कि आपका सेकंड ऑर्डर होता है, दूसरा फोर्थ ऑर्डर। रहा सवाल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, तो पांच मार्क के हिसाब से जाओगे तो आपको एग्जाम में फोर्थ ऑर्डर पे डील करना होगा, यानी कि आपको वाई वन फाइंड करने के लिए पूछा जाता है, जो why not plus क्या होता है मेरे भाई, के होता है, और जहां पे के की वैल्यू आती है चार लोगों की वजह से के वन होता है, के टू होता है, के थ्री होता है और के फोर होता है। सो कुछ इस हिसाब से ये स्ट्रेटेजी वर्कआउट होती है और आपको इसके ऊपर के सम्स खास करके कैल्सी पे कैलकुलेट करने ही पड़ेंगे। ये पूरे टॉपिक जितने मैं आपको बता रहा हूं सारे टॉपिक्स में कैलकुलेशंस बहुत जरूरी है और कैल्सी पे और आपको सॉल्व भी करने हैं। अब देखो ये वन आवर, ये 45 मिनट्स, ये कैलकुलेशन के साथ मैं पकड़ रहा हूं, पकड़ रहा हूं भाई वन आवर और, तो अब देखो तीन चीजें तो यहाँ पे हो गई, बचा ये दोनों का, दोनों को वन आवर वन आवर दे देते हैं और पूरा टॉलरेंस अगर मैं कंसिडर कर लूं तो आप खुद देख लो। वैसे तो मुझे एक दो तीन चार और 45 यहाँ के 15 मिनट मैंने बोले थे बस आपको 15 मिनट्स, तो ये पाँच घंटे का काम है। आपको न्यूमेरिकल वाइज अगर मैं थोड़ा सा और प्ले दे दूँ तो पकड़ लो भाई साहब, ये आप पूरा का पूरा यूनिट खत्म कर सकते हो सिर्फ छह घंटे में। ट्राइड एंड टेस्टेड और एकदम से कैलकुलेशन के साथ साथ आपको ये करेक्ट आंसर्स आना शुरू हो जाएँगे। आई रिपीट, सारे university asked questions already app पे जिसने कोर्स लिया है आप सबके पास अवेलेबल रहेंगे। आप बस नोट्स पीडीएफ ढंग से चेक करना। बहुत मेहनत करी यार इस चीज के लिए मैंने। अब चलो आगे बढ़ते हैं यूनिट नंबर फोर के लिए। अब यहाँ पे क्या करना है हम लोगों को, अब यहाँ पे यूनिट नंबर फोर में मैंने डाला हुआ है title vector differentiation, one of the छोटा यूनिट लेकिन वन ऑफ द मेहनती यूनिट जो आपको आपके मार्क्स दे सकता है। अब लेटेस्ट अगर आप E&TC के पेपर्स देखो तो इसमें बहुत कंफ्यूजन कंफ्यूजन इन्होंने क्रिएट किया हुआ है, बहुत अजीब तरीके से नए नए सम्स दिए हुए हैं। तो let me tell you something, I have added all the sums, जितने हैं उतने सारे सम्स मैंने ऐड करे हुए हैं और वो ऑलरेडी नोट्स पीडीएफ में अपडेट करके दिए हुए हैं, तो आप इसकी चिंता मत करना। चलिए यूनिट नंबर फोर के लिए शुरुआत करते हैं। नाम है वेक्टर डिफरेंशिएशन, उसके लिए बेसिक वेक्टर्स क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। ये एक्स एक्सिस होता है, ये वाई होता है और ये आपका जेड एक्सिस होता है। Having said that, there is unit vector का concept, I cap, J cap, K cap आपको पता होना चाहिए। कोई भी वेक्टर के लिए डॉट प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट कैसे लिया जाता है ये भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। अब इन तीन चार चीजों के साथ साथ आपको हमेशा कुछ सवाल पूछे जाएँगे। वो सवाल क्या होते देखो, आपको मोस्टली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हाईलाइट पॉइंट में D D D D D D D D दिखाई देगा। D D stands for directional derivative, D D stands for directional derivative. ये सबसे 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 बड़ा प्लेयर है जो आपको वर्कआउट करना होता है। इसके साथ साथ बेसिक्स ऑफ वेक्टर जब खत्म होता है तब डायरेक्शनल डेरिवेटिव के बीच में मैंने एक वेक्टर डिफरेंशिएशन का इंट्रोडक्शन का वीडियो भी दिया हुआ है, यानी कि किस तरीके से भाई आपका एक ओरिजिनल होता है आर बार, जिसको आप लोग लिखते हो X I cap plus Y J cap plus क्या लिखते हो जेड के कैप। इस आर बार का D R bar by D T बनता है, इसी को वेलोसिटी या फिर टेंजेंट बोला जाता है। इसका एक और बार D square R bar by D T square बनता है, इसको बोलते हैं एक्सेलरेशन वेक्टर। अब आपको कभी-कभी इनके बीच का डॉट प्रोडक्ट पूछने के लिए बोलेंगे या फिर एक टेंजेंट करते दूसरा भी टेंजेंट पूछेंगे, दो टेंजेंट के बीच का एंगल पूछेंगे। तो दो टेंजेंट के बीच जब भी एंगल पूछा जाता है तब आपको हमेशा उसके लिए डॉट प्रोडक्ट लेना है। आई रिपीट, इस पूरे यूनिट में अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप क्या करो, डॉट प्रोडक्ट के लिए जाओ, बिकॉज ये पूरा यूनिट जो है वो लीनियर डिस्प्लेसमेंट के ऊपर काम करता है। अब बेसिक्स ऑफ वेक्टर्स के बाद वेक्टर डिफरेंशिएशन का एक इंट्रो वीडियो, उसमें मैंने ये टेंजेंट टू टेंजेंट का एंगल किस तरीके से निकाला जाता है और उसके कुछ सम्स मैंने वहाँ पे लिए हुए, देखना बिल्कुल ना भूलना और उसकी पीडीएफ भी जरूर चेक कर लेना। इसके साथ साथ यहाँ पे नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो सबसे बड़ा टॉपिक है, नेम्ड एज डायरेक्शनल डेरिवेटिव। इसका जो फॉर्मूला अगर आप देखोगे तो वो आता है del phi dot A cap नाम का। तो यहाँ पे आपको कोई एक स्केलर दिया जाता है फाई, उसका आप डेल यानी कि वेक्टर ऑपरेटर, अरे अपनी भाषा में समझाऊं तो डेल मतलब डेरिवेटिव करता है लेकिन वेक्टर लोगों वेक्टर के फॉर्म में डेरिवेटिव करता है। सो दिस इज ये वेक्टर फॉर्मेट में डेरिवेटिव करता है, इसीलिए इसको वेक्टर ऑपरेटर भी बोला जाता है। सो डेल्फाई हम लोग पहले निकालते हैं और उस डेल्फाई के बाद हम लोग किसको फाइंड आउट करते हैं, ए कैप। मैंने रिसेंटली डीडी का वीडियो अपडेट किया हुआ है, बहुत सारे सम्स मैंने उसके साथ दिए हुए हैं और मैंने उसी वीडियो के एंड में भी बोला है कि भाई साहब कुछ और सम्स आएंगे, उसकी बस पीडीएफ आएगी, पीडीएफ आप जरूर देखना। जब भी कभी आपको सरफेस वन, जब भी कभी आपको सरफेस वन और सरफेस टू ऐसे दिया जाएगा तो आपको सरफेस के इक्वेशन का डेल्फाई वन निकालना है, दूसरे सरफेस के इक्वेशन का डेल्फाई टू निकालना है और आपको हमेशा इनके बीच का एंगल फाइंड करने के लिए पूछा जाता है। तो जब आप एंगल निकालते हो तो हमेशा आपको ये चीज जरूर करनी है, डेल्फाई वन का डॉट प्रोडक्ट आपको करना है विथ डेल्फाई टू के साथ। Are you guys getting my point, right? तो ये आपको बहुत जरूरी है डीडी में कॉन्सेप्ट समझना। डीडी सबसे बड़ा प्लेयर है यहाँ पे। देखो दो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है, डीडी और वेक्टर आइडेंटिटीज। ये दो लोग आपको आना बहुत जरूरी है, ये दो लोगों पे आपका पूरा का पूरा बेस्ड है। ये देख लो, DD vector identity, vector identity, DD DD vector identity. चल छोड़, इधर देख, DD vector identity irrotational, DD vector identity vector identity, यानी कि डीडी हम लोगों का पीछा कहीं पे नहीं छोड़ता है। आपको जितने सम्स मैंने लिए हैं नोट्स पीडीएफ में उतने ही करने हैं, ज्यादा दिमाग लगाने की कोशिश ना करना जी, जितना है उतना आपको सिखाया गया उतना आप ढंग से करोगे तो भी मोर देन इनफ है। I know थोड़ा सा बड़ा है topic in terms of sums, बहुत ज्यादा दिए मैंने, बट वो सारे एग्जाम में आ सकते इसलिए मैंने ज्यादा सम्स दिए थे आपको। अब उसके बाद नेक्स्ट चालू होता है वेक्टर आइडेंटिटीज। इस, इसके बारे में बोलता हूं, इसके अराउंड अपने को रटने हैं 18 फॉर्मूलाज और हर एक फॉर्मूला की मैंने ट्रिक दी है। कुछ कुछ तो ट्रिक्स ऐसी है जहां पे आपके तीन दोस्त है भाई, पढ़ रहे हैं, फिर बहुत अच्छे मार्क्स लेके आते हैं, फिर कॉलेज में एंटर करते हैं, फिर हॉस्टल में जाते हैं, झगड़ा होता है, ये सारी चीज़ों के साथ साथ मैंने बहुत सारी ट्रिक्स बताई है when it comes to vector identities के फॉर्मूले रटने की बात आती है। तो इसके लिए आपको हर एक सम जो मैंने सॉल्व किया राइट हैंड साइड में लिखे थे कि बेसिक स्टैंडर्ड फॉर्मूलेज कौन से कौन से लगते हैं किसी भी सम को सॉल्व करने के लिए, जो कि इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज है। तो वेक्टर आइडेंटिटीज और ये मैं देखो सबको जितना मुझे लगता है ना कि यार ये बहुत बड़े बड़े प्लेयर है तो मैं उनको हाईलाइट जरूर करूंगा कि आपको ये दो टॉपिक्स बहुत अच्छे से करने करके ही जाना पड़ेगा वेक्टर डिफरेंशिएशन में अगर आपको बहुत अच्छे मार्क्स लेके आने तो। डॉट प्रोडक्ट होता है, क्रॉस प्रोडक्ट होता है, कहीं पे डॉट क्रॉस का कॉम्बिनेशन होता है, कहीं पे आपको छोटे मोटे प्रूफ पूछे जाएंगे कि भाई कांस्टेंट मॉड्यूलस है कि नहीं है, या फिर वो कांस्टेंट है दिखाओ, आर इज अ कांस्टेंट, ये ऐसे कुछ सम्स आते हैं, तो वो भी मैंने यहाँ पे कवर करके लिए हुए। तो कुछ ऐसा नहीं है जो कि आपकी तरफ से मुझे देना बचा है या फिर मेरी तरफ से आपको देना बचा है, तो अंडरस्टैंड दिस। इसके बाद आती है एक बहुत प्यारी कॉन्सेप्ट जिसे इरोटेशनल बोला जाता है। किसी भी चीज को जब इरोटेशनल बोला जाता है तब क्या प्रूव करना होता है, आपको जो बंदा दिया जाता है उसका बस क्रॉस प्रोडक्ट ले लो डेल के साथ और उसको जीरो प्रूव करो तो आपका काम खत्म हो गया। आप उसको बोल सकते हो hence F bar is इरोटेशनल। उसके बाद आपको फाइंड आउट करना होता है फाई, जो कि आपका किस तरीके से वर्कआउट होता है मैं बताता हूं आपको। इस फाई को फाइंड करने के लिए इंटीग्रेशन करना पड़ता है F one D X plus यहाँ पे होता है एफ टू डी वाई, वो भी आसान है, और यहाँ पे integration of F three D Z. ये करते हुए आपको हमेशा यहाँ पे एक्स को कांस्टेंट ट्रीट करना है, यहाँ पे एक्स और वाई, सॉरी एक्स को फ्री करके free from x, free from x करना है, and this is free from करना है एक्स एंड वाई। तो यहाँ पे आपको कुछ फ्री नहीं करना है, आप वाई और जेड को वैसे भी आप, अ, कांस्टेंट ट्रीट कर सकते हो। कुछ इस तरीके से इसका फाई निकलता है। तो बहुत शिद्दत से अगर आप देखोगे, मुझे पूछोगे, ये सब कुछ जो है इसको भी आप सिक्स आवर्स तो मिनिमम कंसिडर कर लो, बिकॉज राइटिंग प्रैक्टिस है इसमें और सम अलग-अलग है, मतलब सेम सेम दिखने वाले सम्स आपको बहुत कम दिखाई देंगे, हर एक सम में वैरायटी आती है, इसलिए ये वाला यूनिट जो है वो थोड़ा सा आपको टाइम शुरू में लेगा, लेकिन एक बार इंटरेस्ट आने के बाद ये अच्छे से समझ में आना शुरू हो जाएगा। इस पे आपके वेक्टर आइडेंटिटीज के ऊपर एमसीक्यूज आ सकते हैं, आपके जो इरोटेशनल वाला सीन है उसके ऊपर भी एमसीक्यूज आ सकते हैं। तो एमसीक्यूज जो है, जैसे मैंने बोला, बहुत जनरलाइज्ड कॉन्सेप्ट है। मैं सारे प्रीवियस पेपर्स अपलोड कर दूंगा एज यूजुअल, ग्रुप पे जब आएंगे तो यू विल अंडरस्टैंड कि क्वेश्चंस आपने यूनिट कंप्लीट किया तो आपको क्वेश्चंस आना शुरू हो जाएंगे, राइट। नेक्स्ट है यूनिट नंबर फाइव, वेक्टर इंटीग्रेशन। अब ये यूनिट जो है पूरे M3 के कोर्स में सबसे डिफिकल्ट यूनिट माना जाता है। इसके पीछे कुछ रीजंस है। इसके पीछे ये रीजन है कि भाई साहब यहाँ पे आपको रेक्टेंगुलर के साथ साथ पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में काम करना पड़ता है, आपको कुछ रिडक्शन फॉर्मूलाज पता होने चाहिए किस तरीके से करने हैं, और कुछ यूवी रूल वाले इंटीग्रेशंस भी आपको डील करने पड़ते हैं, इसीलिए वेक्टर इंटीग्रल कैलकुलस को one of the difficult topic माना जाता है। अब पूछोगे सर इसमें स्किप करने के चांसेस तो होंगे ना, तो देखो जिस तरीके से आपका पेपर सेट हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हो, हमेशा आपको ग्रीन्स थ्योरम को ऑरेंज जो आ रहा है वो यहाँ पे लाइन इंटीग्रल दिखाई दे रहा है। अब एक पेपर जो जून 23 में हुआ था उसमें देखो नीचे भी यहाँ पे ग्रीन्स थ्योरम यूज किया था और यहाँ पे बाजू में भी आपको ग्रीन्स थ्योरम के ऊपर ही समाये थे। तो भाई साहब ये पेपर सेट करने वालों का कुछ कह नहीं सकते, वो कहीं भी सीक्वेंस ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो आप ना कंसिडरिंग द लाइनअप मत जाओ, कंसिडरिंग ओवरऑल पेपर का क्वेश्चन का पैटर्न कंसिडर करके आप जाओ, तब आपको समझ में आ जाएगा। ऊपर नीचे हुआ तो भी ज्यादा कुछ दिक्कत नहीं आएगी। उसके साथ साथ आपको इस यूनिट में क्या करना है मैं बताता हूं। सबसे बड़ा प्लेयर इस यूनिट का है लाइन इंटीग्रल। ध्यान से देखना, जो लोगों ने अभी अभी मुझे ऊपर मैसेज डाला है कि can we skip unit number five, उनके लिए एक्सक्लूसिवली बता रहा हूं। I know this is little difficult, ध्यान देना। अब लाइन इंटीग्रल में आपको हमेशा एक बंदा फाइंड आउट करना पड़ता है जिसको कहा जाता है curve integral F bar dot D R bar. इसी को एक बहुत प्यारा सा नाम है, इसी को कहा जाता है भाई साहब ये क्या करते हैं अपन वर्क डन फाइंड करते हैं। तो वर्क डन जो फाइंड आउट किया जाता है वो पैराबोला में होता है, सर्कल में होता है, एलिप्स में होता है, फिर एक अननोन पाथ होता है, स्ट्रेट लाइन होता है, ऐसे बहुत सारे वैरायटीज में इसको वर्कआउट करना पड़ता है। अगर आप मेरे वीडियोस की बात करो तो मैंने लाइन इंटीग्रल के दो पार्ट्स करे, पार्ट वन और पार्ट टू। उसमें से ज्यादा सम जो है वो पार्ट टू से आए हुए हैं, यानी कि इसमें एक प्लेयर है जहां पे आपको चीजें सर्कल या फिर एलिप्स में कन्वर्ट करके फिर सम को सॉल्व करना बहुत जरूरी है। ये एक बड़ा प्लेयर है। अब बोलोगे सर सिर्फ ये वर्क डन करके जाओ तो कहां कहां पे फायदा होगा, मैं बताता हूं। ये करोगे तो इस टॉपिक का डायरेक्ट कनेक्शन जो है वो आपके इस स्टोक्स थ्योरम के साथ है, क्योंकि आपके स्टोक्स थ्योरम में single integration is connected to double वाला इंटीग्रेशन, और ये जो सिंगल इंटीग्रेशन है ये आप इसकी, इसकी लेफ्ट हैंड साइड देखोगे तो it is as good as आपका F bar dot D R bar, यानी कि स्टोक्स थ्योरम में भी आपको सिंगल इंटीग्रेशन से आप चीजें सॉल्व कर सकते हो और दिए गए लाइन इंटीग्रल यानी कि वर्क डन के सम्स में भी आप लोग सिंगल इंटीग्रेशन से सम को सॉल्व करते हो। तो आप बस लाइन इंटीग्रल के दोनों वीडियो में से मोस्ट प्रोबेबली पहला पैच जल्दी से समझ में आएगा, सेकंड वाला जो वीडियो है वो बहुत टाइम देके करना। वो वीडियो कनेक्ट करने के बाद आप कोई नेक्स्ट टॉपिक मत करो। लाइन इंटीग्रल के वो दो वीडियो होने के बाद हर एक बंदा आएगा और किसको खत्म करेगा, स्टोक्स थ्योरम को, क्योंकि स्टोक्स थ्योरम के अगर मैंने दस सम दिए हुए तो आप पकड़ के चलो ऑलमोस्ट सात सम्स में आपको F bar dot D R bar वाला ही कॉन्सेप्ट लग रहा है। इसका मतलब है ये तो सोने पे सुहागा हो गया, बाई वन गेट वन की स्कीम लग गई, तो इस हिसाब से वर्कआउट होगा। इसीलिए ये कनेक्शंस आपको बता रहा हूं। तो नोट्स के हिसाब से, अपने ऐप के हिसाब से line integral part one, line, line integral part two और कट टू आपको आना है स्टोक्स थ्योरम के प्रिपरेशन के ऊपर। उस प्रिपरेशन के साथ साथ आपको उसके बाद शुरू करना है, वो करना है ग्रीन्स लेमा थ्योरम। अब ग्रीन्स लेमा थ्योरम में सर क्या किया जाता है, सिंगल इंटीग्रेशन को कन्वर्ट किया जाता है डबल इंटीग्रेशन में, लेकिन इस ग्रीन्स लेमा थ्योरम में आपको दो बंदे लगते हैं, एक बंदा है यू और दूसरा बंदा है वी। अब ये एक अलग ही एक्सक्लूसिव पैटर्न है जो कि देखो आप अगर पेपर चेक करोगे ना, यहाँ पे ग्रीन्स का सम है, यहाँ पे ग्रीन्स का सम है, यहाँ पे तो दो ग्रीन्स के सम है, तो आपको ग्रीन्स थ्योरम के ऊपर काम करना पड़ेगा। एक और अच्छी बात मैं बताता हूं, अगर आपने ये लाइन इंटीग्रल के वीडियो करे हुए या फिर लाइन इंटीग्रल की कॉन्सेप्ट करी है तो आपको ग्रीन्स लेमा थ्योरम जो है वो पचास प्रतिशत से ज्यादा मुफ्त मिलता है। देखो एक लाइन इंटीग्रल मतलब आप लाइन इंटीग्रल अच्छे से कर लो, देखो मैं क्या बता रहा हूं, लाइन इंटीग्रल करो, राइट, उसके साथ साथ आपको स्टोक्स के six sums free plus Green's के फिफ्टी प्रतिशत डिस्काउंट।
क्या समझ में आया आपको? मतलब जो लोग बोल रहे हैं कि सर मैंने यूनिट नंबर फाइव नहीं करना है, सर बहुत डिफिकल्ट है, उनके लिए मैंने यहाँ पे बोनस चीज बताई है। बस लाइन इंटीग्रल को आपको खरीदना है, अच्छे से पढ़ना है। आपके स्टोक्स थ्योरम के छह सम्स आपको मुफ्त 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 मिल जाएंगे और उसके साथ साथ ग्रीन थ्योरम पे भी पचास प्रतिशत की ऑफर चल रही है मेरे भाई। तो आपको ये सब कुछ आएगा अगर आपको ये समझ में आए कि लाइन इंटीग्रल में हम लोगों को सर्कल एलिप्स का लॉजिक किस तरीके से वर्कआउट करना है। हाँ, बहुत प्यार से वीडियो बनाया, बहुत अच्छे से आपको ये सब कुछ आएगा, इसकी गारंटी मैं लेता हूं। आप अगर ढंग से देखोगे, थोड़ा समय दोगे तो, राइट। अब सर टाइम कितना लगेगा सब कुछ बताऊंगा। उसके बाद आता है गॉस डाइवर्जेंस। इसमें ना आपको कुछ सम्स रहते हैं, एक होता है वेरीफाई, एक होता है शो that, और तीसरा होता है जहां पे आपको डायरेक्टली, अ, जो है वो डिटरमाइन करना पड़ता है। तो उसमें से यहाँ पे आप शो that बहुत अच्छे से कर सकते हो when it comes to Gauss divergence theorem. Reason बताता हूँ, गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम में आपको लगता है आपका पुराना वाला हथियार, यानी कि जो आपने प्रीवियस यूनिट में वेक्टर आइडेंटिटीज करी थी वो वेक्टर आइडेंटिटीज आपको गॉस डाइवर्जेंस में यूज करनी पड़ती है in order to show that वाले सम्स, और वो आए हैं एग्जाम में, बहुत अच्छे से आए हैं, तो आपको ये बहुत तरीके से करना जरूरी है। अब रहा सवाल सॉरी ये वेरीफाई, वेरीफाई करने के लिए मत जाओ, इसमें से किसी भी सम के वेरिफिकेशन के लिए आपको नहीं जाना है, because when it comes to verify, कोई भी थियरम अगर वेरीफाई करना है तो लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों को सॉल्व करना पड़ता है, और पांच मार्क्स के लिए इतनी बड़ी रिस्क अपन नहीं ले सकते। तो आपको याद रखना है कि वेरीफाई वाले सम को स्किप करना है, आप बचा हुआ जो भी है डिटरमाइन करना है, शो that करना है, वो सब कुछ कर लो, लेकिन वेरीफाई के लिए बिल्कुल नहीं जाना है, राइट। अब गॉस डाइवर्जेंस में कुछ ऐसे सम्स है, जैसे, अ, इसमें सिलेंडर के सम्स है, इसमें स्फीयर के सम्स है, तो मेरा एक ओपिनियन रहेगा आप लोगों ने इसका ना स्फीयर वाला सम का पार्ट करना है अच्छे से। अगर आपने इसका सिलेंडर वाला नहीं भी किया, वैसे तो आता है एग्जाम में, बट अब देखो कहीं ना कहीं इतना बड़ा यूनिट टाइम लेगा तो हमें ये पता होना चाहिए कौन सी चीज हम लोग थोड़ा बहुत स्किप कर सकते हैं। तो अगर आपको टफ जा रहा है, I repeat, अगर आपको टफ जा रही है चीजें तो आप इसका सिलेंडर वाला जो सम का पैटर्न है वो नहीं करोगे तो भी चलेगा, लेकिन स्फीयर का पार्ट जरूर करके जाना, ये मेरी तरफ से आपको एक विनती है। देखो सारे ट्रिक्स बता दिए, चार ही टॉपिक पे खेलना है, थोड़ा कम थोड़ा ज्यादा। कंपलसरी में अगर आप मुझे बोलोगे, जैसे अभी स्टोक्स थ्योरम में एटलीस्ट ये छह तो कर लो ना जो इसके साथ मिल रहे, ग्रीन्स के जितने समझ में आ रहे उतने कर लो, आपको बहुत सारी चीजें यहाँ पे समझ में आना शुरू हो जाएगी अगर आप थोड़ा इंटरेस्ट दिखाओगे तो। मुझे पर्सनली पूछोगे तो भाई साहब this unit take seven hours, तो ये अगर सेवन आवर्स मुझे आप पकड़ के चलोगे तो मैं तो भाई दो घंटे तो पहले इसको दे दूंगा। सो this is two hours मेरे लिए, ये भी बंदा मेरे लिए टू आवर्स लेगा, ये वन पॉइंट फाइव आवर्स के हिसाब से जाएगा, और ये अगर आप करोगे तो ये वन पॉइंट फाइव आवर्स के हिसाब से जाएगा। तो इस हिसाब से ये स्ट्रेटेजी रहेगी। पेपर पैटर्न आपके सामने। अब अगर आपका ये क्लियर है तो चलिए आगे बढ़ते हैं भाई यूनिट नंबर सिक्स के लिए। अब यहाँ पे आपको क्या-क्या चीजें आनी चाहिए। Unit number six is nothing but complex variables. ये यूनिट जो है वो सिर्फ E&TC और इलेक्ट्रिकल के लिए, बाकी किसी और के लिए नहीं है। इसका एक इनडायरेक्ट फायदा मैं बताता हूँ, इस यूनिट के सम्स बहुत लिमिटेड है, इसमें आपको ज्यादा इधर उधर किए हुए सम्स जरूर दिखाई नहीं देंगे। आपको किस पे फोकस करना है और किस पे नहीं करना है मैं बताता हूँ। अब यहाँ पे बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन लिखा हुआ है, इसके दो वर्जन निकलते हैं भाई। एक जो वर्जन निकलता है वो निकलता है मेट्राइसिस वाला, राइट, और दूसरा जो वर्जन निकलता है that version is nothing but word problem वाला, राइट। तो आप बच के रहिए इस वर्ड प्रॉब्लम के साथ, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट जाता है, लेकिन ये आप जरूर कर सकते हो। आपने मैट्रिसेस वाला सेक्शन जरूर करना है when it comes to bilinear transformation. आप यहाँ पे पैटर्न देख सकते हो, पैटर्न देखने के बाद ही आपको समझ में आएगा। हर जगह पे तीसरा सवाल जो है वो हमेशा किसके ऊपर पूछा है, देखो BLT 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 BLT, यानी कि बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर ही पूछा हुआ है। तो बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन में आपको मैट्रिसेस की प्रोसेस। दूसरी चीज, बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन जब मैंने सिखाया था तो मैंने एक टेडी वाला एक आपको एक्सप्रेशन सिखाया था किस तरीके से वर्कआउट करना है, उसके साथ एडजॉइंट किस तरीके से फाइंड आउट करना है, दो मैट्रिक्स किस तरीके से मल्टीप्लाई करने हैं, ये भी चीजें मैंने वहां पे और इन डेप्थ सिखाई है। कुछ और सम्स भी मैंने ऐड करे हुए हैं। अगर आप ढंग से देखो बीएलटी का पीडीएफ तो you will be more than happy looking into this. उसके साथ साथ वर्ड प्रॉब्लम मैंने लिए नहीं, ऐसा नहीं है, मैंने दो तीन जो हमेशा आते हैं वो वर्ड प्रॉब्लम लिए हुए, आप चाहिए तो एक बार ही उसको देख सकते हो, ये आपको बहुत अच्छा मार्क्स देके जा सकता है। मुझे जो पर्सनली इंपॉर्टेंट लगता है वो कौन है मैं बताता हूँ। यहाँ पे there is something called as find function of z, यानी कि एफ ऑफ जेड एंड क्या लिखा है देखो उसका कॉन्जुगेट। इसे एक स्पेशल नाम है, इसे कहा जाता है मिल्ने थॉम्सन। इसे क्या कहा जाता है? मिल्ने थॉम्सन की मेथड, जहां पे आपको u दिया जाता है या फिर v दिया जाता है या u प्लस v दिया जाता है या फिर u माइनस v दिया जाता है। देख लो, वापस से देख लो क्या बोला है मैंने। चार लोग दिए जाते हैं भाई, u दे, देते v पूछते और फंक्शन पूछते, v देते u पूछते या फंक्शन पूछते, u प्लस v देते u पूछते v पूछते या फिर फंक्शन पूछते और u माइनस we देते और आपको फंक्शन पूछा जाता है। अब इसमें से इन सारे लोगों की प्रोसेस बिल्कुल सेम है, बस यहां पे आपको एक स्टेप एक्स्ट्रा करनी पड़ती है, you need to solve simultaneous equation. अब इन चारों के लिए सबसे बड़ा प्लेयर कौन है जो हमें लगता है वो है एनालिटिक फंक्शन। अब कोई भी फंक्शन जो कि कॉम्प्लेक्स नंबर में है वो एनालिटिक कब होता है? अगर वो किसी चीज को सेटिस्फाई करेगा तो। वो किसको सेटिस्फाई करता है मेरे भाई? हमेशा there is something called as Cauchy's Riemann equation, तो वो सीआर इक्वेशन को उसने सेटिस्फाई करना चाहिए। तो देखो आप सॉल्व करोगे, कहीं बीच में हर एक कॉन्सेप्ट में आप सीआर इक्वेशन को घुसेड़ोगे और फिर उसके बाद आप उसके एफ ऑफ जेड का आंसर लेके आओगे। ये एक बेसिक थीम बनती है। इट इज मैंडेटरी कि आप ये एनालिटिक फंक्शन के ऊपर अच्छे से फोकस करो। अब आता है हार्मोनिक फंक्शन। हार्मोनिक फंक्शन वाला अगर आप वीडियो देखोगे तो उसमें आपको बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ चार प्रूफ मिलेंगे। कितने प्रूफ मिलेंगे? चार प्रूफ। उसमें से देखोगे तो आपको प्रूफ एग्जाम में दिखाई देंगे पूछे हुए, यानी कि एग्जाम में प्रूफ आते हैं, वो चारों प्रूफ आपको बहुत अच्छे से करने हैं। सीक्वेंस मुझे पता नहीं, शायद शायद पाँच छः सात आठ या फिर छः सात आठ नौ नंबर के सम्स है। अब वो जो प्रूफ है उन प्रूफ में ऐसा लिखा है, show that the analytic function f of z has constant modulus, show that function f of z has constant magnitude. ऐसा कुछ भी ये लोग सवाल पूछ सकते हैं, तो आपको ये वाले प्रूफ आना बहुत जरूरी है। तो देखो मेरे हिसाब से हाईलाइट पॉइंट, एनालिटिक फंक्शन क्या होता है यहां से शुरू करो, चार प्रूफ अच्छे से कर लो, उसके बाद मिलने थॉम्सन के सम्स कर लो, एटलीस्ट होमवर्क सम जाने दो, लेकिन जितने सम्स नोट्स पीडीएफ में हैं उसमें के अगर दस सम है तो उसमें से आपको आठ सम तो बहुत अच्छे से समझ में आने चाहिए। एक आध दो नहीं आएंगे क्योंकि उसमें you by we rule वगैरह होता है तो कभी-कभी डिफिकल्ट जाता है, कोई बात नहीं है, लेकिन आपको मिलने थॉम्सन कंपलसरी करना ही करना है। मैं तो बता रहा हूं ये वाला जो टॉपिक है इसके लिए आप पकड़ के चलो कि आपको दो घंटे लगेंगे। ये बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन है, ये 1.5 आवर्स में खत्म हो जाएगा। ये चार प्रूफ के लिए आप वन आवर दे दो तो ये एक घंटा, ये दो घंटे, ये डेढ़ घंटे हो गया। अब उसके बाद ये दोनों साथ साथ में खेलते हैं, नाम देखो क्या है, कॉचीज इंटीग्रल थ्योरम और कॉचीज रेसिड्यू थ्योरम। बाप रे, दोनों में कहीं पे भी आपको इंटीग्रेशन करना नहीं है। ये बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। आपको सबसे पहले कौन से रीजन में आपको काम करना है ये ड्रॉ करना जरूरी है, और मोस्टली 90% ऑफ द टाइम्स आपको कुछ इस तरीके से काम करना पड़ता है। मॉड ऑफ z दिया जाता है माइनस जेड नॉट या फिर जो भी बंदा है इज इक्वल टू आर लिखा जाता है। तो ये इसे कहते हैं सर्कल। तो सर्कल, उसकी पोजीशन, उस सर्कल के अंदर पोल्स आते कि नहीं है, अगर अंदर आए तो भाई अपना इंसान है उसके लिए मेहनत करो, अगर नहीं आते तो उसको डायरेक्टली जीरो कर दो। Is the only concept that we have used over here, और उसी को यूज करके हम लोग यहाँ पे आगे जाएंगे। अब ये जो सारी चीजें मैं बता रहा हूं यहाँ पे कॉचीज इंटीग्रल थ्योरम कोई स्किप नहीं करेगा। आप प्लीज वीडियो देखना, नाम से डर लगता है, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपको, कॉचीज इंटीग्रल थ्योरम आपको देखना होगा। उसके साथ कॉचीज रेसिड्यू 20 मिनट में खत्म होता है, मतलब अगर आप इन दोनों को मुझे बोलोगे तो ये 1.5 आवर से ज्यादा समय नहीं लेगा। आप ज्यादा लोड लेने की इसमें कोशिश मत करो। अब रहा सवाल सर स्किप क्या करना है बताओ ना, तो भाई साहब आपको अगर कुछ स्किप करना है तो मैं बताता हूं आपको क्या स्किप करना है दोस्त। तो मैं बताता हूं आपको सबसे ज्यादा यहाँ पे किसको स्किप कर सकते हो। भाई बिंदास स्किप करो। ये जो कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन नामक मेरा एक वीडियो और पीडीएफ रहेगा, आपने नहीं किया तो भी चलेगा। आपको ये इतने सारे टॉपिक करने हैं, बोलोगे इतने गारंटी के साथ कैसे बोल रहे हो ये नहीं करना है, तो अब तक के पेपर के एनालिसिस के हिसाब से बता रहा हूं। और एक बात, आया भी तो क्या, तो भाई एक हाथ गाली दोगे मुझे पता है, लेकिन अगर आया भी तो भी कहीं ना कहीं एक ही जगह पे आएगा, ज्यादा वो आपको परेशान नहीं करेगा। आप दूसरा क्वेश्चन पूरा 15 मार्क का लिख के जरूर आ सकते हो। यहाँ पे आपको डरना दो लोगों को, कॉम्प्लेक्स इंटीग्रेशन स्किप करो और उसके साथ साथ बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन के वर्ड प्रॉब्लम जितने समझते हो उतने ही दिमाग लगाओ, उस पर ज्यादा दिमाग खर्चा मत करो। मैंने आपको इस यूनिट की सीक्वेंस दी है, मैं वापस बताता हूँ। गो फॉर एनालिटिक फंक्शन क्या होता है, उसका फॉर्मूला क्या होता है, उसके बाद चार प्रूफ करो, उसके बाद जाओ आपके मिलने थॉम्पसन मेथड की कॉन्सेप्ट के साथ, उसके बाद जाना है बाइलिनियर ट्रांसफॉर्मेशन के मैट्रिक्स वाले सम जहां पे टेडी बियर बनता है, उसके बाद कॉचिज इंटीग्रल और कॉचिज रेसिड्यू दोनों बहुत आसान है, कहीं इंटीग्रेशन हम लोगों को नहीं करना है, 1.5 आवर्स में खत्म होता है। तो टोटल देखोगे डेढ़ घंटा, डेढ़ घंटा, तीन, दो, पांच, पांच, और आप इसको एक घंटा और ओवरऑल एक घंटा दे दो तो ये भी आपका ऑलमोस्ट आप सात घंटे में, मतलब सेवन आवर्स में चीजें खत्म कर सकते हो। अब जो बंदा मुझे पूछ रहा था कि क्या सर एक दिन में सारी चीजें खत्म कर सकते हैं क्या, तो खुद ही देख लो, ये सात घंटे, ये सात घंटे, ये छह घंटे और ये छह घंटे, तो अगर आप मुझे पूछो तो ये टोटल 26 आवर्स हो गए जिसमें आप लोगों ने आपकी पढ़ाई जो वो डिस्ट्रीब्यूटेड करनी है और चीजें खत्म करनी है। तो I am sure आपको यूनिट नंबर सिक्स भी बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो this ends our strategy. तो यूनिट नंबर थ्री फोर फाइव सिक्स को बहुत अच्छे से करके जाना मेरे भाई, all the very best and मैं आपसे मिलते रहूंगा क्योंकि तुझे देखा तो ये जाना सनम। चलिए बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए thank you, thank you so much.